बिहार की जनता की गाढ़ी कमाई का लूट की छूट की प्रवृत्ति बंद होनी चाहिए, इसका न्यायिक जांच होनी चाहिए। साढ़े छह सौ सात सौ करोड़ से शुरू हुआ पुल सोलह सौ करोड़ तक पहुंचा। प्राकलन में घोटाला अलग और कमीशन खोरी के चक्कर में उच्च पदाधिकारियों से तहसीलदारी करवा करके पैसे की वसूली में गुणवत्ता में समझौता किए। एक तरफ सुल्तानगंज के तरफ गिरा, अवर खगड़िया के तरफ गिरा। मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जी जिम्मेवारी ले और पद से इस्तीफा दे।
जब नियत में ही खोट है तो नीति कैसे सफल होगी। जी हाँ, यह कहते हुए नजर आ रहे हैं नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा। विजय कुमार सिन्हा जो हैं वह नीतीश कुमार पर हमलावर हो गए हैं। आपको बता दें कि बिहार में खगड़िया और bhagalpur के बीच जो गंगा पुल था वह जो है ढह गया। साथ ही साथ रविवार को यह बड़ा हादसा होने से बचा। आपको बताएं कि bhagalpur से bhagalpur और खगड़िया के बीच यह बन रहा निर्माणाधीन पुल जो है, नया पुल बन रहा था और यह पुल जो है वह गिर गया। साथ ही साथ इस अभी तक इस पुल के गिर जाने के कारण कोई जान माल की खतरा तो नहीं हुआ है, जान माल का नुकसान नहीं हुआ है, पर भाजपा जो है वह महागठबंधन सरकार पर हमलावर हो गई है। लगातार विजय कुमार सिन्हा नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव को घेर रहे हैं और कह रहे हैं कि जब जब नियत में ही खोट हो तो नीति कैसे सफल होगी। साथ ही साथ वह कहते हुए नजर आ रहे हैं कि यह पुल भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ा है। तो क्या कुछ कह रहे हैं विजय कुमार सिन्हा, पहले आप इस वीडियो को देखिए।
बिहार सरकार के भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस का फिर एक नया रूप। एक बार 2014 में महागठबंधन की ही सरकार थी, साढ़े छह सौ सात सौ करोड़ से शुरू हुआ पुल सोलह सौ करोड़ तक पहुंचा। प्राकलन में घोटाला अलग और कमीशन खोरी के चक्कर में उच्च पदाधिकारियों से तहसीलदारी करवा करके पैसे की वसूली में गुणवत्ता में समझौता किए। एक तरफ सुल्तानगंज के तरफ गिरा, अवर खगड़िया के तरफ गिरा। मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जी जिम्मेवारी ले और पद से इस्तीफा दे। बिहार की जनता की गाढ़ी कमाई का लूट की छूट की प्रवृत्ति बंद होनी चाहिए, इसका न्यायिक जांच होनी चाहिए और बिहार के वर्क डिपार्टमेंट में खुल करके कमीशन खोरी तहसीलदारी की व्यवस्था बंद होनी चाहिए। बिहार की जनता माफ नहीं करेगा।
तो दोस्तों, आपने देखा कि इस प्रकार विजय कुमार सिन्हा जो है नीतीश कुमार तेजस्वी प्रसाद यादव से इस्तीफा मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि 600 करोड़ जब यह बजट इस पुल का रखा गया था तो 600 करोड़ रुपए रखा गया था और उसके बाद यह 1700 करोड़ तक पहुंच गया और अब 1700 करोड़ तक पहुंचने के बाद यह कमीशन खोरी का जो है भेंट चढ़ गया। और साफ साफ विजय कुमार सिन्हा कह रहे हैं कि महागठबंधन की सरकार जो है कमीशन खोरी कर रही है और साथ ही साथ अगर कमीशन नहीं दिया तो जो भी पुल को जिस भी कंपनी को टेंडर मिलता है उस टेंडर में जो है कुछ ना कुछ घपला हुआ है और साफ तौर पर वह जो है भ्रष्टाचार का नाम ले रहे हैं और कह रहे हैं कि इसकी जो है इसकी जांच होनी चाहिए और यह पुल कैसे दोबारा ढह गया। इस विषय पर विजय कुमार सिन्हा कह रहे हैं कि लगातार जो महागठबंधन की सरकार है वह जीरो टॉलरेंस की बात करती है। नीतीश कुमार कहते हैं कि यहाँ पर भ्रष्टाचार नहीं हो सकता है, साथ ही साथ और भ्रष्टाचारियों के खिलाफ हैं, पर इस पुल का ढह जाना और वो भी दूसरी बार इस पुल का ढहना कहीं ना कहीं कहता है कि बिहार में साफ तौर पे भ्रष्टाचार है। तो विजय कुमार सिन्हा जो हैं वह नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव से इस्तीफे की मांग कर रहे हैं और साथ ही साथ कह रहे हैं कि जब नियत में ही खोट है तो नीति सफल नहीं हो सकती है, बिहार में काम नहीं हो सकता है। तो विजय कुमार सिन्हा लगातार जो है नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव से इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। तो इस समय आपके क्या विचार हैं? साथ ही साथ खगड़िया और bhagalpur के बीच जो इस पुल जो पुल ढहा है इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप भी हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। देखते रहना The Bihar Top। धन्यवाद।